हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका my project HD पर। फ्रेंड्स, हमारी सीरीज में हम स्कूल मैनेजमेंट सिस्टम को प्रोजेक्ट बना रहे हैं PHP Codeigniter use करते हुए। तो आइए से हम कंटिन्यू करते हैं। तो हमने हमारे प्रीवियस वीडियो में इसका लॉगिन पेज बनाया था। आज हम इसके लॉगिन पेज की पूरी कोडिंग करेंगे और डेटाबेस में हम सबसे पहले देखते हैं कि इसके एडमिन के लिए हमने कोई अकाउंट बनाया या नहीं। तो हम देखते हैं। तो हमने यहाँ पर स्टूडेंट टेबल चेक करते हैं। तो स्टूडेंट टेबल के अंदर इन्फॉर्मेशन है लेकिन बेसिक है। तो हम एक और टेबल बनाएंगे यहाँ से, या हम इसी टेबल से रखेंगे। इसी में हम एक अकाउंट बनाएंगे एडमिन और admin@sms, और हम डायरेक्ट gmail.com से बना देते हैं। Then password, इसके बाकी अदर इन्फॉर्मेशन कुछ नहीं रहेगी। एंड हम यहाँ पासवर्ड देते हैं 123456 और इसे करेंगे हम MD5 में कन्वर्ट। MD5 basically एक इनक्रिप्टेड फॉर्मेट होता है। हम देखिए 123456 लिख रहे हैं, लेकिन जब यहाँ हम देखते हैं तो यहाँ पर पूरी तरह से चेंज हो चुका होगा। अगर आप देखें तो यहाँ पर देखिए MD5 के कारण यहाँ पूरा चेंज हो चुका है। तो यहाँ पर दिख नहीं रहा है कि ये क्या हो रहा है। तो ये आप तीनों जगह देख सकते हैं, यहाँ पर MD5 format में स्टोर है। Then इसके बाद हमें एक और चीज़ करना होगी, क्योंकि यहाँ पर नॉर्मल स्टूडेंट भी है और एडमिन भी है। तो ये अंतर बताने के लिए हमें एक और फील्ड ऐड करना है इसमें, और हम एक फील्ड ऐड करेंगे टाइप, और डिफ़ॉल्ट जो टाइप होगा उससे हम करते हैं एज डिफाइन 2 रहेगा। और ये सभी में बेसिकली जो डिफ़ॉल्ट रहेगा वो 2 रहेगा, लेकिन एडमिन का 1 रहेगा। तो हम आइडेंटिफाई करेंगे कि जिसका जो टाइप है वो 1 रहेगा तो वो एडमिन है, अदरवाइज जो अदर है वो नॉर्मल स्टूडेंट है। तो हम इसके लिए करते हैं। तो अब हमें चेक लगाना है कि अगर 1 होता है तो हमें उसे एडमिन अकाउंट पर रिडायरेक्ट करना है। तो सबसे पहले मैं इसकी फाइल ओपन कर लेता हूँ। तो हमारा जो कंट्रोलर है वो है लॉगिन कंट्रोलर। तो इसके लिए हम जाएंगे ट्यूटोरियल्स SMS, और इसमें हमने बनाया है लॉगिन कंट्रोलर। Then इसी नाम से हमारा व्यू भी है, हम व्यू ओपन करते हैं और व्यू पर भी है login.php। Then यहाँ पर हम एक स्क्रिप्ट फाइल को ऐड करेंगे। तो हम एक यहाँ से ले लेते हैं फुटर से, और यहाँ से हम कॉपी करेंगे। एक तो jQuery की लाइब्रेरी फाइल हम कॉपी करेंगे। jQuery की लाइब्रेरी फाइल ये रही।
एंड इसी के साथ हमें और चीज़ें लगेगी, एक तो स्वीट अलर्ट लगेगा, तो स्वीट अलर्ट इसमें बेसिकली हम यूज़ कर ही नहीं रहे, तो हम इस प्रोजेक्ट में हमारा है ही नहीं, तो हमें केवल यहाँ पर <coughs> jQuery की लाइब्रेरी फाइल की ज़रूरत होगी। एंड इसके बाद हम एक हमारी कस्टम फाइल लेते हैं और यहाँ पर हम लिखेंगे echo base URL dot tools slash js slash auth dot js और इस फाइल को हम क्रिएट करेंगे। तो एक नई फाइल बनाते हैं, then SMS के अंदर टूल्स के अंदर JS में हम इस पर करते हैं स्टोर एंड रिफ्रेश करेंगे और यहाँ से क्लिक करके देखते हैं तो ये हमें यहाँ फाइल मिल रही है। अगर हम इस फाइल में कुछ लिखेंगे तो यहाँ पर विजिबल होगा। तो हमारी फाइल प्रॉपर लिंक हो चुकी है। एंड अब हम चलते हैं हमारे लॉगिन वाले पेज पर। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इसे एक फॉर्म में कवर करेंगे एक्शन, then इसका जो एक्शन होगा echo base URL dot index dot php slash login slash and हम इसे इंडेक्स पर ही रिडायरेक्ट करेंगे तो स्लैश लगा के छोड़ देंगे। Then इसकी आईडी होगी लॉगिन फॉर्म एंड इसे हम कॉपी करते हैं और इसे हम कवर करते हैं हमारे इस पूरे ड्यू को यहाँ तक, तो यहाँ पर इसे क्लोज करेंगे। Then अब इस फॉर्म के सबमिशन पर हम एक एजेक्स लिखेंगे, तो यहाँ पर हम एजेक्स लिखते हैं। हमारा जो पर्टिकुलर जो फॉर्म है वो जब सबमिट हो तब एक फंक्शन एग्जीक्यूट होगा जिसमें हम URL gate कर लेंगे। तो यहाँ लिखेंगे this action gate करेंगे और यहाँ देते हैं return false alert URL। ये हमारी JS आ चुकी है और हम अगर इसे एक बार रन करा के देखें और क्लिक करने पर हमें यहाँ पर URL मिल रहा है। एंड यहाँ पर हम लगाते हैं इस पर रिक्वायर्ड Required required. तो अगर अब ये एम्प्टी होगी तो भी इस पर मैसेज शो होगा कि please fill out this. And अब हम ईमेल और आईडी इसे देते हैं, ID email and ID password, और यहाँ पर हम गेट करते हैं। यहाँ पर लेंगे email has email dot val, then जिसकी आईडी पासवर्ड होगी उसकी वैल्यू लेंगे पासवर्ड। एंड इसके बाद हम लिखते हैं यहाँ पर एजेक्स, लिखेंगे dollar dot post and URL, और सेकेंड हम पास करते हैं डाटा जिसमें होगा email colon email then password, और लिखेंगे पासवर्ड। Then इसके बाद लिखेंगे फंक्शन, और फंक्शन में हम एक एफ भी लेते हैं जो हमें रिस्पॉन्स देगा, और इस रिस्पॉन्स को यहाँ पर करेंगे हम अलर्ट। Then हमारे जो इंडेक्स मेथड है इस पर हम लगाते हैं चेक के डॉलर this input method अगर पोस्ट होगी एंड पेस्ट। Then अगर ये वाली कंडीशन चलती है तो यहाँ पर करेंगे हम print r dollar underscore post, then refresh and click करने पर पेज जो है वो रिलोड हो रहा है। तो कुछ गलती हुई है हमारी एजेक्स में, तो हम देखते हैं हमारी एजेक्स में कहाँ मिस्टेक है। तो हमें पहला दिया है हमने यहाँ पर ईमेल के, ये यहाँ पर मिस्टेक है। अब देखते हैं एंड अब क्लिक करते हैं यहाँ से। क्लिक करने पर कुछ आउटपुट नहीं आ रहा है, तो हम नेटवर्क को चेक करते हैं एंड क्लिक करेंगे तो हमारा डेटा तो कंट्रोलर तक पहुंच रहा है, कंट्रोलर प्रिंट हो रहा है, लेकिन हमारा जो अलर्ट है वो वर्क नहीं कर रहा। तो अलर्ट के कारण कुछ एरर हो रही होगी।
कि ये इसके कारण ये अलर्ट और रिस्पॉन्स हमारी एजेक्स हो रही है, लेकिन अलर्ट वर्क नहीं कर रहा है। ठीक है, तो हम अभी इसके पहले हमारे कंट्रोल एंड पे इसे कंप्लीट करते हैं, फिर बाद में इसे हम अलर्ट की जो प्रॉब्लम है इसे रिजॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर हमें मिलते हैं। तो अब हमें यहाँ पर एक चेंज करना है कि इसके अंदर जो पासवर्ड आ रहा है, जो $_ पोस्ट के अंदर जो पासवर्ड है उसे सबसे पहले हमें MD5 में कन्वर्ट करना होगा, क्योंकि यहाँ पर 126 लिखा है, लेकिन हमारा डेटा 5 है उस डेट इसके अंदर MD5 में है डेटाबेस के अंदर। तो यहाँ लिखेंगे MD5 post password, और अगर हम अब क्लिक करें, जैसे क्लियर करते हैं एंड चेक करें तो कुछ रिस्पॉन्स नहीं आया, लेकिन कुछ आउटपुट भी अवेलेबल नहीं है 500 पर, लेकिन कुछ शो क्यों नहीं कर रहा है ये। डी यहाँ से मेथड है पोस्ट, then यहाँ क्या प्रिंट are, तो इस लाइन करते कमेंट एक बार, then again click करने पर हमें यहाँ डेटा मिल रहा है। लेकिन अगर हम 5 लाइन को इनेबल कर रहे हैं और उसके बाद वर्क करते हैं तो यहाँ सेमी कॉलन देंगे एंड क्लिक, तो ये देखिए यहाँ पर MD5 में कन्वर्ट होकर हमें डेटा मिल चुका है। अब हमें हमारी डेटाबेस से इसे मैच कराना है, तो इसके लिए हम एक सिलेक्ट क्वेरी चलाएंगे। तो यहाँ लिखते हैं $res equals to $this cm select data, और सिलेक्ट डेटा जो होगा वो हमारी टेबल होगी स्टूडेंट, then इसमें से हमें चाहिए ID, name, type. अभी हमें इतनी चीज़ चाहिए, बाद में हमें और चाहिए होगी तो हम ले लेंगे। Then इसके बाद हम देंगे वेयर में $_ पोस्ट। Then यहाँ पर चेक करते हैं, अगर कंडीशन ट्रू होती है तो यहाँ पर हम प्रिंट कराएंगे अगर दी हुई इंफॉर्मेशन सही होती है तो हम यहाँ करेंगे $_ post and otherwise else में आते हैं और यहाँ पर हम कर देंगे 0 प्रिंट फिलहाल अभी। एंड चेक करेंगे तो क्या हमें दोनों कंडीशन वर्क कर रही है नहीं। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए admin@gmail.com 126 आ रहा है, लेकिन अगर इसमें कुछ चेंज कर देता हूँ और अब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर 0 मिल रहा है। मतलब अगर गलत पासवर्ड डालेंगे तो ये कुछ नहीं देगा और सही डालने पर इंफॉर्मेशन आएगी। तो ये इसके हमने जब इंफॉर्मेशन एंटर कर रहे हैं तो ये मैच करके रिस्पॉन्स में डेटा ला रहा है और एम्प्टी जा रहा है। तो ये हमारा बेसिक लॉगिन बन चुका है। अब हमें एडमिन और स्टूडेंट का सेशन अलग करना है तो हम उसे हमारे नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अभी की वीडियो में इतना ही। हमारे नेक्स्ट वीडियो में हम एडमिन और नॉर्मल स्टूडेंट का सेशन अलग अलग करेंगे, then दोनों को उनके सेशन के अकॉर्डिंग रिडायरेक्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद है लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को जो सब्सक्राइब करें ताकि हम जो भी नई वीडियो अपलोड करें उसके अपडेट आपको मिलती रहे। Thank you for watching.